नमस्कार, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Sandesh Institute में और मैं हूं Sarvesh श्रीवास्तव। और आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूं computer software के बारे में। मीन्स computer software के कितने पार्ट्स होते हैं और उनके क्या-क्या वर्क होते हैं, आज के इस वीडियो में जो है आप सीखने वाले हैं। सो चलिए फटाफट क्लास को स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे computer software के जो है थ्री टाइप्स होते हैं। मीन्स software के जो होते हैं थ्री टाइप्स होते हैं। थ्री टाइप्स को एक्सप्लेन करने से पहले आपको हम कुछ बेसिक चीज़ें आपको हम बता दें कि computer software में क्या होता है कि जो software होता है इसके आ, मतलब कि जो कंपोनेंट्स होते हैं या टू टाइप्स के कंपोनेंट्स होते हैं। पहला जो कंप्यूटर का जो कंपोनेंट्स होता है वो होता है हार्डवेयर, हार्डवेयर और दूसरा हो जाता है software. ध्यान से समझेंगे। मीन्स कंप्यूटर के जो कंपोनेंट्स के लिए हम बात करते हैं तो कितने टाइप्स के होंगे, टू टाइप्स के होंगे। पहला आपका हार्डवेयर होता है और दूसरा क्या हो जाएगा, software हो जाएगा। ठीक है, तो इसी software के बारे में हम आपको यहाँ पर बता रहे हैं कि software जो कितने टाइप्स के होते हैं। ठीक है, जो कि हार्डवेयर मीन्स क्या होता है कि हार्डवेयर का जो वर्क होता है कंप्यूटर में, यानी किसी भी एप्लीकेशंस को ऑपरेट करने के लिए, किसी भी software को चलाने के लिए ये क्या करता है, हार्डवेयर आपका उसका हेल्प करता है। जब तक वो उस आ, मतलब कि software को चलाने के लिए जब तक हार्डवेयर हेल्प नहीं, नहीं करेगा तब तक जो है software ऑपरेट नहीं होता है। जो कि आप सिंपल लैंग्वेज में आप समझ सकते हैं कि हार्डवेयर को जो है आप टच कर सकते हैं, जो जबकि software को हम लोग जो है टच नहीं कर सकते, आप उसको केवल फील कर सकते हैं। यानी कि कंप्यूटर में जो भी आपके software ऑपरेट किए जाते हैं, कंप्यूटर में जो भी software यूज किए जाते हैं, ठीक है, जो प्रोग्राम चलाते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, software आप बोलेंगे। ठीक है, जिसको आप जो भी कंप्यूटर में जो प्रोग्राम चलता है आप उसको टच नहीं कर सकते, केवल आप उसको फील कर सकते हैं कि नहीं ये प्रोग्राम इसमें चल रहा है। तो यहाँ पर जो होगा इस software को जो है थ्री टाइप्स में डिवाइड किया गया है। पहला पॉइंट होगा आपका सिस्टम software और सेकेंड होगा application software और थर्ड नंबर होगा यूटिलिटी software आपका। ठीक है, तो इस software को कितने टाइप्स में डिवाइड किया गया है आपको, थ्री टाइप्स में डिवाइड किया गया है, सिस्टम software, application software और यूटिलिटी software. ठीक है, अब हम सीखते हैं कि सिस्टम software क्या होता है। सिस्टम software का जो सेकेंड नेम होता है वो operating system उसको कह सकते हैं। मतलब कि सिस्टम software को हम लोग क्या बोल सकते हैं, operating system बोल सकते हैं। जो कि यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इस सिस्टम software को थ्री टाइप्स में डिफाइन किया गया है।
इसमें आपका Operating System हो जाएगा, डिवाइस ड्राइवर हो जाएगा, कंपाइलर, इंटरप्रेटर और असेंबलिंग लैंग्वेज होता है। ठीक है, इस Operating System में, इस सिस्टम सॉफ्टवेयर में जो Operating System होता है, Operating System का जो वर्क होता है कंप्यूटर को ऑपरेट करना, कंप्यूटर को ऑपरेट करना। जब तक Operating System नहीं रहेगा तब तक कंप्यूटर में कोई भी एप्लीकेशंस को आप ऑपरेट नहीं कर सकते हैं, इसको चला नहीं सकते हैं। तो ये जो Operating System होता है, यह Operating System जैसे डास है, इसके बाद एग्जाम्पल्स के रूप में आप जो उसको समझ सकते हैं, ये विंडोज हो जाएगा, जैसे विंडोज सेवन है, विंडो एट है, विंडो टेन है, ये किसके एग्जाम्पल्स हो जाएंगे, इस Operating Systems के एग्जाम्पल हो जाएंगे। मतलब कि जो डास होता है, डास का जो फुल फॉर्म होता है वो हो जाएगा डिस्क Operating System. ठीक है, मतलब कि जो डास होता है, डास का फुल फॉर्म क्या होता है, डिस्क Operating System होता है। जो कि डास जो प्रोग्राम होता है, ये जो सॉफ्टवेयर है, ये पहले इसको ऑपरेट किया जाता था, जबकि इस डास एप्लीकेशन में जो है आप किसी भी टाइप का आप इंटरनेट का आप यूज इसमें नहीं कर पाते थे, क्योंकि ये एक सिंगल यूजर Operating System होता है। जबकि ये विंडोज, विंडोज जो होता है मल्टी यूजर Operating System होता है। इस मल्टी यूजर Operating System में यदि आप कोई भी इंटरनेट का आप यूज़ करना चाहते हैं तो बहुत ही आसानी से आप यहाँ पर यूज़ कर पाते हैं। तो इसी, इसी को जो है आप हम लोग क्या बोलते हैं, Operating System बोलते हैं। समझा रही बात? यानी कि इस Operating System में जैसे आपके एग्जाम्पल्स में आप समझ सकते हैं कि Operating System के एग्जाम्पल्स क्या हो जाएंगे, तो डास हो जाएगा, विंडोज सेवन है, विंडो एट है, विंडो टेन है, लाइनक्स है, एक्सपी है, तमाम इसके एग्जाम्पल्स आप उसको प्रेजेंट कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद डिवाइस ड्राइवर होता है। डिवाइस ड्राइवर में क्या होता है कि किसी भी, आ, मतलब कि, आ, मतलब कि ड्राइव को ऑपरेट करने के लिए ड्राइवर की जरूरत पड़ती है। जैसे एग्जाम्पल में आप समझ सकते हैं कि जैसे प्रिंटर है, तो प्रिंटर को चलाने के लिए क्या होगा, उसका एक ड्राइवर चाहिए, है ना। यानी कि प्रिंटर जो होता है, जब आप कंप्यूटर से प्रिंट करते हैं तो पहले आप उसके ड्राइवर को कंप्यूटर में इंस्टॉल करते हैं। जब आप उसको इंस्टॉल करते हैं तब जाकर जो है, जो है आपके क-, उसमें कंप्यूटर के माध्यम से उसको आप प्रिंट कर पाते हैं। ठीक है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट आपको होता है कि इसमें किसी भी ड्राइव को ऑपरेट करने के लिए हमें जो है आपका किसी भी, अ, उसको ड्राइवर का हमें नीड होगा। जैसे आपके एग्जाम्पल्स में मैंने आपको बता दिया प्रिंटर आपका, तो प्रिंटर भी होगा, क्या होगा कि उसको प्रिंटर को प्रिंट करना होगा तो आप क्या करेंगे, उसमें ड्राइवर इंस्टॉल करना पड़ेगा आपका।
इसके बाद थर्ड नंबर की बात करते हैं कंपाइलर, इंटरप्रेटर और असेंबलर का। आपका कंपाइलर और इंटरप्रेटर का काम जो होता है, जैसे जो लैंग्वेज होता है, जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होता है, उस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को जब आप लिखते हैं तो उसको हमें आपको रन कराने की जरूरत पड़ती है। तो रन कराने में आपका इंटरप्रेटर और कंपाइलर का रोल होता है। इसमें क्या होता है कि जो भी प्रोग्राम लिखा जाता है उसके प्रोग्राम को एरर को फाइंड करने के लिए हम लोग जो है इंटरप्रेटर और कंपाइलर का यूज करते हैं। इंटरप्रेटर और कंपाइलर का यूज कब करते हैं? किसी भी प्रोग्राम का एरर फाइंड करने के लिए, ठीक है। और जो असेंबलिंग जो लैंग्वेज होता है, इस, इस असेंबलिंग लैंग्वेज को जो है कन्वर्ट किस में करते हैं? मशीनी लैंग्वेज में। यानी कंप्यूटर जो होता है अपने लैंग्वेज में समझने के लिए उसको मशीनी लैंग्वेज में उसको कन्वर्ट करता है, ठीक है। तो इस सिस्टम सॉफ्टवेयर के कितने टाइप्स हो गए आपके? Operating system, डिवाइस ड्राइवर और कंपाइलर, इंटरप्रेटर और असेंबलर, ठीक है। समझ में आ रही बात? अब इसके बाद एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की यदि हम बात करते हैं तो इस एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में टू टाइप्स के सॉफ्टवेयर आ जाते हैं। पहला आपका मैंने लिखा हुआ है general and special purpose software. General and special purpose software का मतलब क्या होता है कि आप आ, किसी भी ऑफिशियल से रिलेटेड कोई एप्लीकेशन ऑपरेट करना चाहते हैं तो किस में आएगा? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में आएगा, ठीक है। आप जनरल तरीके से समझ सकते हैं कि जैसे एम एस ऑफिस में word, Excel, power point, access जितने भी आपके इस तरह के जो एप्लीकेशंस होता है, जो सॉफ्टवेयर होता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर बोलते हैं, ठीक है। तो इस यहाँ पे एग्जांपल्स में आप लिख सकते हैं, जैसे वर्ड लिख सकते हैं, इसके बाद आप एक्सेल लिख दीजिए, पावर पॉइंट लिख दीजिए, ठीक है। इसके बाद एक्सेस प्रोग्राम होता है, एम एस एक्सेस जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो ये कौन सा प्रोग्राम होगा? ये जनरल एंड स्पेशल पर्पज के लिए जो प्रोग्राम बनाया गया होता है वो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हो जाएगा। एंड कस्टमाइज सॉफ्टवेयर होता है, जैसे आप किसी भी आ, मतलब कि स्पेशल बिजनेस तौर पर यदि आप कोई भी स्पेशल जो प्रोग्राम जो पैकेज को रेडी कराते हैं, जैसे किसी रेस्टोरेंट का पैकेज हो जाएगा हो जाएगा, किसी शॉप का जो है सॉफ्टवेयर हो जाएगा, तो ये आपका कस्टमाइज सॉफ्टवेयर के थ्रू जाएगा, जो कि आप अपने निजी पर्सनल उसको सॉफ्टवेयर को क्रिएट किया गया है, उसको बनवाया गया है अपने बिजनेस लेवल में, तो उसको आप कस्टमाइज सॉफ्टवेयर के थ्रू आपका आएगा। लास्ट नंबर आपका आता है यूटिलिटी सॉफ्टवेयर आता है। यूटिलिटी का काम क्या होता है? यूटिलिटी का काम यही होता है कि यदि आप अपने कंप्यूटर को सेफ्टी रखना चाहते हैं तो आपको यूटिलिटी सॉफ्टवेयर अपने कंप्यूटर में होना जरूरी होगा। अभी भी नहीं समझ में आ रहा है, मतलब कि आप इसको कह सकते हैं यूटिलिटी सॉफ्टवेयर मतलब एंटीवायरस सॉफ्टवेयर।
यूटिलिटी का सेकेंड नेम क्या होगा? एंटीवायरस software. और एंटीवायरस software का काम यही होता है कि यदि आपके कंप्यूटर में यदि वायरस आता है तो उस वायरस को समाप्त करने के लिए हमें किसका यूज करना पड़ेगा? एंटीवायरस का यूज करना पड़ेगा, अर्थात यूटिलिटी software का आपको यूज करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये आपका जो होगा इसके थर्ड पार्ट आपके हो जाएंगे, मतलब कि इस computer software में three types, system software, application software and utility software, जिसके इसके जितने भी फंक्शंस थे सारे फंक्शंस के बारे में मैंने आपको बता दिया है। यदि डिफिनीशन आप जानना चाहते हैं software का डिफिनीशन क्या होता है, तो आप मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है कि software is a set of instructions, data or programs used to operate computer and execute specific task. यानी कि स्पेशल जो प्रोग्राम बनाए जाते हैं, जो स्पेशल पैकेज होते हैं, स्पेशल वर्क के लिए इसको बनाए जाते हैं, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग जो है software उसको बोलते हैं। तो आप इस तरह का यदि डिफिनेशन लिखना होगा तो आप यहाँ पर उसको लिख सकते हैं। और सारे चीज़ें मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। यदि कोई डाउट होता है, यदि कोई कंफ्यूजन आपको होता है तो जो आप ज़रूर कमेंट करके आप बताएं। चलिए बस आज के लिए इतना ही रहने देते हैं। और इसके पहले आपको बता दें कि यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक शेयर जरूर करें। चलिए किसी और दूसरे वीडियो में आप सभी सभी से मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।